नमस्कार बिहार मितला नूइज में आपका स्वागत है मैं मनोच देखे जब भी कोई गंभीर विसे होता है बिहार मितला नूइज संबंधि डॉक्टर या बुद्धिजीवी को आपके समख छलाते हैं ताकि उनकी जानकारी से ना सिर्फ आपकी जान बचे बलकि आपको रा जाते हैं जो नवजात हैं या फिर गर्वती मेला हैं हमारे साथ डॉक्टर उस्साव राज हैं आपका स्वाइजत है जी नमस्कार मनोच जी बहुत-बहुत धन्यवाद अपने चैनल में मुझे मंत्रिंग देने का देखे परसाद पॉले क्लिनिक और सुपर करते हैं कि आखिर वो मरीज गंभीर क्यों हुआ रही है कि मौसम ठंड का सुरू हो रहा है और एक तो सर्दी खासी से जएदा होता है और खास कर गर्वती महलाओं को जब अगर खासी होता है सर्दी होता है तो उसका क्या अथर पड़ता है और उससे कैसे बचा होना जी जी सबसे पहले तो मैं कहना चाहूंगा कि मनो जी आज भी जानते हैं कि ठंड में भी जो पल्यूशन और डस्ट होता है वो धीरे धीरे नीचे सेटल करने लग जाता है तो हमारे बीधिंग लेवल पर आ जाता है जिसकी वचे से इंफेक्शन्स बढ़ने लग जाते हैं ज जब ठंड पढ़ती है तो भी मास का प्योग करें ताकि आप कम से कम अपर रेस्पिरिटरी ट्रैक्शन्स लोर रेस्पिरिटरी ट्रैक्शन्स इनसे बच पाएं तो गर्वती महिला हैं वैसे भी एठायर रिस्क होती हैं उनकी इमेनिटी ठोड़ी कम हो गई होती है हो रहा है तो बच्चों पर क्या असरप्ड़ेगा उस समय उस से क्या करने चाहिए उसको नजर में रखतेवें किसी भी घर्वती महिला को अगर सदी खासी का प्रकोप होता है तो वो जिस भी गाइनेकॉलजिस्स को अपने दिखा रहे हैं जिनके फॉल उप में हैं तो उनको जाकर अवश्य मिलें और उनसे जाकर इक बड़ कितसा परमश जरूर ले जी अच्छा एक समस्या और होती है कि जो गर्दमती महलाओं का रूटीन अलग होता है उसके जो डॉ अब जानते हैं कई लोग ऐसे होते हैं जिनको जल्दी जल्दी हो जाती है तो ऐसी महिलाएं अपने डॉक्टर से पहले से ही पूछ के रखें कि अगर ऐसा हो तो उनको कौन सी दवाईयां लेनी है और बढ़े रात के समय कुछ भी हो तो उनको क्या करना चाहिए वो अपने एक सवाल और भी है कि इस ठंड के समय में खासकर महिलाओं को जो गर्वती हो या पि जो गर्वती नहीं भी हो उनको डियाबिटीज या किस चीज़ से कितना ज्यादा नुक्सान पहुंच सकता है अगर किसी को डियाबिटीज हो या ब्लड प्रेशर हाई हो तो उस समय उसक चांसेस उसके काफी ज़ादा हो जाते हैं खास करके डियाबिटीज के साथ कि अगर हम जानते हैं हमारा शुगर कंट्रोल नहीं है अगर शुगर हमारा हाई रहता है तो ऐसे में इंफेक्शन को फैलने का अच्छा मौका मिलता है क्योंपी शुगर एक मीडिया बन जाता है जिसमें इंफेक्शन बहुत पेजी से ग्रो करता है तो अपने डियाबिटीज यानि कि अपने शुगर का कंट्रोल बहुत अच्छे से रखें जो भी डॉक्टर को आप दिखाते हैं उनसे अपना शुगर चेक कराके अपनी दवाईयां ठीक करवा लें अगर आप बहुत पास नहीं गया है तो उनसे जाके सुनिश्चित करें कि आप जो दवाईयां ले रहे हैं वो ठीक है की नहीं और सही समय पर उनका सेवन जरूर करें अच्छा तो इसके साथ हैं गर्वति मैलाओं के साथ ही बच्चों पर ज्यादा सथ खासकर जो नवजाद बच्चे होते ह हैं तो उन लोगों को इस ठंड में क्या असर पड़ सकता है कभी कभी कायाता कि चमकी आ जाता है जिससे बच्चे एकदम तो इस परिस्टिति में क्या क्या प्राब्लम हो सकता है नवजाद बच्चों के लिए देखी मनोजी चमकी आना तो अपने आप में एक खास करके लोगोने की वज़े से हुई है या फिर गरीन में किसी डामज की वज़े से हुई है तो यह दॉक्तर सुने शित करेंगे लेकिन अगर नवजाद शिश्यों में अगर चिमकी बीमारी थोड़ी भी अगर अगर आपको लक्षन लगते हैं तो आप इसी बैसे इस्पिताल में जाए जहां पर नवजाद बच्चों में या फिर एक साल तक के बच्चों में देखा जाता है कि उसका पुरा जो नाग जान हो जाता है शर्दी और कांसी से कप से तो बच्चे बोल नहीं पाते लेकिन का दम घूटता रहता है तो उस पर इस चीतिती में क्या करना चाहिए जी मनोची हमने देखा है कि जो छोटे बच्चे होते हैं वो नाग से सांस लेते हैं जालतर अमूमन अगर नाग उनका बंद होता है जैसे म्यूकस हम भी सेक्रीट करते हैं बड़ हम लोग नाग ब्लो कर लेते हैं ये जो चीजें हैं ये चोटे बच्चे नहीं कर सकते हैं तो इसके लिए जरूरी है कि उनके नाक को साफ रखें, जिसके लिए सलाइन डॉपस आते हैं, तो दो बुन करके दिन में चार से पांच बार अगर आप पच्चों के नाक में डालते हैं, नवजाज शिशु से लेकर नौ महीने तक के बच्चों में खास करके जरूर पड़त नाक से काफी ज्यादा क्लेक्शन आया, उसके बाद वो बच्चे के सारी आवाजें चली गई और अराम से बिल्कुल नाक का ड्रॉप डालने के लिए महिला को बताया, मैंने उनकी मां को और बच्चा उस पर एदम कंफिटबल है, तो नाक अगर ज्यादा बंद होता है, त बच्चों में कौन से और समस्या आती है, विमारी आ सकती है, उसके संभावना रहती है, उसके लिए पहले से अलर्ट होता है, ठंड के समय में एक तो देखा गया है कि डायरिया भी उतना ही कॉमन होता है, मतलब पेट खराब होना भी क्योंकि खाना अगर, देखिए कोई य पारिया होना, वामिटिंग होना, वाइरल गैस्टराइटिस होना, यह सब चीजें ठेंड में बहुत कॉमन हैं, तो अगर बच्चे को उल्टी हो रही है तो उसे वारिज दें, पेट खराब है तो उसे वारिज दें, अगर बेखिता लगता है कि उल्टी बिल्कुल ही नही है, बहुत जादा हो रही है या दस्त बहुत जादा हो रहा है और बच्चे को पानी की हो सकती है, वैसे चृकित्सक में आप चिक वो यह इनफेक्शन की ना हो और मासे अलग रास जी इस तरह है कि मनोट जी इसमें हमें एजया हम कहते हैं कि अगर घर में को छोटा बच्चा है और किसी को घर में सर्दी जुकाम हुआ है तो वो कोशिश करके बच्चे के कमरे में ना जाएं अगर जाते भी हैं तो मास्क लाके जाएं और अगर मास्क लाके भी जाते हैं तो बच्चे को छूने की कोशिश ना करें या कम से कम उसके चेहरे को छूने की कोशिश ना करें एक दनवाद हम बता दें कि परसाद पॉलियंग क्लेनिक एंद सुपर होस्पिटल में अब , आप ने था अपने होस्पिटल में क्या, जो इस्टुमेंट से ये विखरा है क्या मरीजों के लिए है और जो भी डूटर होते हैं और जो भी s 00 powin सटाफ कोटे हैं डूटी में राथ दिन वह अमरेंसी मेडिसिन grain है तो एमर्जियंसी की सुविदा है उसके बाद हमारे पास typed art की सुन करा ही जाती है जनल अनिस्टीशिया भी दिया जाता है इसके लावा है हमारे पास फुली एक्विप्ट हैं मॉनिटर्स के साथ सक्षन ऑक्सिजन के साथ और बाइपटी फसिलिटीज भी वहां पर मौजूद रहती है इसके लाव हमारा ओसपीलाल के केंपस में लाभ भी है हमारा इल्ट्रासांड भी है चैस्ट एक्सैप में होता है वो भी ौर्त्टिल इइथि डिजिटल हमारा म lumière दूंग होता है अगर पेशन्ट अब ह लोग जादा सिक होता है न दो दूंग होता खाग हमारे मुख्य विभाग, इसके इलावा फिर भी ओन सर्जरी की के डॉक्टर आते हैं के हमारे बिया धनुबाद अव्रागी है हमारे सप्वारज भड़िश्व एक अधम कि पहुत पर्साद फेटल इस मेरा सुधाओं के साथ डॉक्र आरार पासाइत का निर्टर्तिय में लिखातार मरीजों को बारिकी से यहां सिर्फ इरह होता है बलकि सोध भी होता है ताकि सोध से बहुत से मरीजों का इलाज ऐसे भी होता है कि ऐसे होई से होंपिट्रобраз होते हैं जहां आपको अनवश्चで कुरूप से भरती करा जाता है फिर उन लोगों पर जो एक्सपेरिमेंट किया आता है लेकिन यहां सोध होने के बाद आपके बच्चों का गर्वरती महलाओं का या फिर जो वैसे बेक्ति जिना मेडिसीन से संबंदी तिलाज होता है उसके लिए ब्यापत ब्यवर्सा की गई झाल झाल झाल